दोस्तों बॉली बुड में जब भी फिल्म इंडिस्ट्री की बात होती है तो ज़्यादा तर लोगों के मन में दो ही नाम आते हैं पहला बॉली बुड और दुसरा शाउट इंडिस्ट्री हलाइं की एक और फिल्म इंडिस्ट्री है जो काफी मशूर है और उसका फैन भेश भी बहुत तगरा है जिहां हम बात कर रहे हैं भजपुरी फिल्म इंडिस्ट्री की भजपुरी फिल्मों का कड़ेश यूपी बियार की लोगों में बहुत अधिक होता है अपने पसंदीदा कलाकारों की फिल्मों का लोग बेसर्वी से इंतियार करते हैं। इसी जबरदस्थ फैन फोलोईंग को देखकर बॉलीवूड के कई बड़े सुपर स्टार भजपूरी सिनेमा में कदम रखे थे। हलाईं की एक समय ऐसा आया के इन कलाकारों ने भजपूरी इंडिस्टी से दूरी बना ली। आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि कौन से बॉलीवूड के सितारे भजपूरी फिल्मों में नजर आये और वो क्यों एक वक्त के बाद वो इंडिस्टी से दूर चले ग फिल्म में उनके अलावा कादर खान और रति अगनोत्री ने भी काम किया था। फिल्म देश पर देश का नीरदेशन बीमल कुमार ने किया था। इस फिल्म के बाद धरवेंदर दोवारा कभी भजपूरी फिल्मों में नहीं नजर आये। फिल्म में धरती कहे पुकार अजय देवन की पहली और आखरी भजपूरी फिल्म बन कर रह गई। गंगा, गंगोत्री और गंगा देवी में मुख्य भूमका निभाए हैं। भजपूरी फिल्म गंगा देवी में जया वचन भी लीडरोल पले की थी और इनके साथ दिनेशलाल जादव और भजपूरी के सिरिद भी कहे जाने वाली पाखी हेकरी भी नजर आई थी। लेकिन एक समय के बाद उन्होंने भी इस इंडिस्टी से दुरी बना ली। अब सवाल ये उड़ता है अखिर बॉलीवूड के सुपर इस्टार क्यों भजपूरी इंडिस्टी से दुरिया बना ली। चलिए मैं आपको आप ये भी बता देता हूँ। बताया जाता है कि बॉलीव फिल्म में काम करने वाले एक्टरस को उनकी पूरी फिश नहीं देती। कई फिल्मों के निर्माता निर्देशक अपनी पहचान से हिंदी सिनेमा के सुपर इस्टार को भजपूरी सिनेमा मिले कर आए लेकिन भजपूरी सिनेमा के कारोबार का जो तरीका है वह बहुत सितारों ने अब भजपूरी में काम करना ही बंद कर दिया। दूसरा कारण ये बताया जाता है भजपूरी अब कुछ-कुछ सेमी पौर्ण होता जा रहा है इसकी चलते इसकी ब्रांड भेलू भी बहुत खराब होती जा रही है। इनी कारणों की वज़त से भजपूरी सि ज़र नहीं आ रहे हैं। दोस्तों आपको क्या कहना है इस बारे में आप कोमेंट करके जरूर बताईए।